हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है career life 247 YouTube channel पे। आज है 18 अप्रैल 2020 और आज हम लोग 18 अप्रैल का Current Affairs करने वाले हैं और इससे जो भी रिलेटेड फैक्ट्स होगा वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। का मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया गया है 17 अप्रैल को। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और ये अब दिवस मनाया क्यों जाता है? तो इसे मनाया जाता है हीमोफीलिया और अन्य रक्तस्राव डिसऑर्डर के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। हीमोफीलिया एक अनुवांशिक बीमारी है जो जनरली बच्चों में उनके माता-पिता से आता है। इस बीमारी से ग्रसित किसी भी व्यक्ति को अगर चोट लगता है तो उस व्यक्ति को ब्लड है जो कंटिन्यूअसली निकलते रहता है। तो विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? 17 अप्रैल को। नेक्स्ट है, हाल ही में विली डेविस का निधन हो गया है, उनका संबंध किस खेल से है? तो वो एक फुटबॉलर थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और वे एक अमेरिकी फुटबॉल खिलाड़ी थे। उन्हें उन्नीस सौ इक्यासी में National Football League Pro Football Hall of Fame में भी शामिल किया गया था। तो आपको इनका नाम याद रखना है, क्या नाम है? Willie Davis. नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने रिवर्स रेपो दर को कितना तक घटा दिया है? तो भारतीय रिजर्व बैंक ने रिवर्स रेपो दर को 3.7% तक घटा दिया है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। आरबीआई ने रिवर्स रेपो दर में कितना परसेंट का कटौती किया है? तो वो है 0.25%। कितना? 0.25%। अब हम बात करते हैं भारतीय रिजर्व बैंक की। तो भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना कब हुआ था? इसका स्थापना हुआ था 1 अप्रैल 1935 को। कब हुआ था? 1 अप्रैल 1935 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई, महाराष्ट्र। और इसके जो अभी प्रेजेंट टाइम के गवर्नर कौन है? वो है शक्तिकांत दास और ये 25वें गवर्नर हैं आरबीआई के। नेक्स्ट है, हाल ही में 50 मिलियन डाउनलोड तक पहुंचने वाला सबसे तेज ऐप है जो कौन बन गया है? तो वो ऐप है आरोग्य सेतु। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। आरोग्य सेतु है जो बहुत ही कम समय में 50 मिलियन से भी अधिक डाउनलोड तक पहुंचने वाला पहला मोबाइल एप्लीकेशन बन गया है। और जो आरोग्य सेतु ऐप है उसको मेनली रूप से कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए बनाया गया है। और यह आपको ये भी बताएगा कि आप किसी भी कोरोना संक्रमित शख्स के संपर्क में आए हैं या नहीं। और इसके अलावा यह भी आप पता लगा सकते हैं कि आपको कोरोना संक्रमण का होने का कितना खतरा है। और यह जो आरोग्य सेतु ऐप है वो 11 लैंग्वेज में अवेलेबल है। नेक्स्ट है, हाल ही में 2022 एशियाई पैरा खेलों का शुभंकर किसे चुना गया है? तो इस खेल का शुभंकर चुना गया है फेई फेई को। क्या नाम है? फेई फेई। तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
तो 2022 एशियाई पैरा खेलों का शुभंकर चुना गया है फेई फेई को। और इसका आयोजन कहाँ होने वाला है? तो इसका आयोजन होने वाला है चीन में हुआंगझोउ में। कहाँ? चीन में हुआंगझोउ में होने वाला है। इसमें 22 खेल आयोजित किए जाएंगे और इस बार से दो खेल को शामिल किया गया। वो कौन-कौन खेल हैं? तो पहला है ताइक्वांडो और दूसरा है पैरा केनोइंग। क्या नाम है? Para canoeing. इन दोनों खेलों को शामिल किया गया है 2022 एशियाई पैरा खेलों में। इस शुभंकर का जो पहला फेई का अर्थ है उड़ता हुआ पक्षी है, जो किस सम्मान का प्रतीक है? मानव समाज की समावेशिता और सम्मान का प्रतीक है। और जो दूसरा फेई फेई है उसका अर्थ है अपनी कमजोरी पर काबू पाने के साथ साथ एथलीटों के मानसिक परिश्रम को दर्शाना है। इसके पहले 19वां एशियाई खेल का शुभंकर चुना गया था। उसका क्या नाम था? उसका नाम था द स्मार्ट ट्रिपल। इसमें तीन रोबोट थे और तीनों का मिक्स करके नाम दिया गया था द स्मार्ट ट्रिपल। उन रोबोट का क्या नाम था? Kong Kong, Lian Lian, Chen Chen. आपको इन दोनों खेलों का शुभंकर का नाम याद रखना है क्योंकि अक्सर ये एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस बैंक ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के साथ अपनी व्यापारिक संबंधों को बढ़ाने की घोषणा की है? तो उस बैंक का क्या नाम है? उस बैंक का नाम है यस बैंक। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। यस बैंक ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के साथ अपने व्यापारिक संबंधों को बढ़ाने का घोषणा किया है। अब हम बात करते हैं यस बैंक लिमिटेड की। तो यस बैंक लिमिटेड के जो अभी वर्तमान में एमडी एंड सीईओ हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है प्रशांत कुमार। और वर्तमान में मैक्स लाइफ के एमडी एंड सीईओ कौन है? वो है प्रशांत त्रिपाठी। आठ बजे। नेक्स्ट है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच राष्ट्रीय चुनाव कराने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो उस देश का नाम है दक्षिण कोरिया। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। दक्षिण कोरिया है जो कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच राष्ट्रीय चुनाव करने वाला पहला देश बन गया है। राष्ट्रपति मून जे इन ने 180 सीटों पर चुनाव जीता। कितने सीटों पर चुनाव जीता है? 180 सीटों पर। और उनकी पार्टी का क्या नाम था? तो उनकी पार्टी का नाम था सत्ताधारी लोकतांत्रिक पार्टी। अब हम बात करते हैं दक्षिण कोरिया की। तो दक्षिण कोरिया की राजधानी कहाँ है? इसकी राजधानी है सियोल। और इसका करेंसी क्या है? इसका करेंसी है दक्षिण कोरियाई वॉन। क्या है? दक्षिण कोरियाई वॉन। नेक्स्ट है, हाल ही में वर्ल्ड वाइड फंड इंडिया ने किसको अपने पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का एम्बेसडर बनाया है? तो ये बनाया गया है विश्वनाथन आनंद को। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
विश्वनाथन आनंद को वर्ल्ड वाइड फंड ने पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का एम्बेसडर बनाया है। अब हम बात करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड वाइड फंड इंडिया। क्या होता है? World wide fund India. इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 29 अप्रैल 1961 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड। कहाँ है? ग्लैंड स्विट्जरलैंड। और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के जो भी वर्तमान निदेशक हैं उनका क्या नाम है? मार्को लैम्ट्रिनी। क्या नाम है? मार्को लैम्ट्रिनी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन के कारण आने वाली वेतन संबंधी शिकायतों को दूर करने के लिए नियंत्रण कक्ष का स्थापित किया है? तो उस मंत्रालय का क्या नाम है? उस मंत्रालय का नाम है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और श्रम एवं रोजगार मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन के कारण जो भी वेतन संबंधी शिकायत है उसको दूर करने के लिए किस कितने नियंत्रण कक्ष को स्थापित किया है? तो वो है 20 नियंत्रण कक्ष को स्थापित किया गया है। इस नियंत्रण कक्ष में जो भी सैलरी से रिलेटेड शिकायत होगा, क्या होगा? सैलरी से जो भी रिलेटेड शिकायत होगा उसको आप यहाँ पे शिकायत कर सकते हैं, उस शिकायत को दर्ज कर सकते हैं। और वर्तमान में जो अभी श्रम और रोजगार राज्य मंत्री हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है संतोष कुमार गंगवार। क्या नाम है? संतोष कुमार गंगवार। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने विश्व स्वास्थ्य संगठन की फंडिंग पर रोक लगाया है? तो वो कौन सा देश है? यूएसए है। कौन सा है? यूएसए देश है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अब हम बात करते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन की, यानी डब्ल्यू एच ओ। तो इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 7 अप्रैल 1948 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के जेनेवा शहर में। कहाँ है? जेनेवा शहर में। और वर्तमान में जो डब्ल्यू एच ओ के प्रेसिडेंट हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है टेड्रोस अधनम। क्या नाम है? टेड्रोस अधनम। नेक्स्ट है, हाल ही में एम टी एन एल के सी एम डी का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो एम टी एन एल का अतिरिक्त प्रभार मिला है पी के पुरवार जी को। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अभी ये बी एस एन एल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक भी हैं और इसके साथ साथ उन्हें एम टी एन एल के सी एम डी का अतिरिक्त प्रभार भी दिया गया है। अब हम बात करते हैं बी एस एन एल की। तो बी एस एन एल है जो भारत का एक सार्वजनिक क्षेत्र की संचार कंपनी है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है भारत संचार निगम लिमिटेड। क्या होता है? भारत संचार निगम लिमिटेड। इसका स्थापना कब हुआ था? तो इसका स्थापना हुआ था 2000 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली।
नेक्स्ट है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभाव के कारण यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र स्थगित कर दिया गया है। इसका आयोजन कहाँ होने वाला था? तो इसका आयोजन होने वाला था चीन में, जिसे कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण स्थगित कर दिया है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। इसका आयोजन कहाँ होने वाला था? तो वो होने वाला था चीन के फुजियान प्रांत के फुझो में। कहाँ? चीन के फुजियान प्रांत के फुझो में। अब हम बात करते हैं यूनेस्को की। तो यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. क्या होता है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था चार नवंबर उन्नीस सौ छियालीस को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में। और इसमें अभी मेंबर कितने हैं? 195 मेंबर हैं। कितने? 195 मेंबर हैं। और जो अभी वर्तमान में यूनेस्को के जो डायरेक्टर जनरल हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है आंद्रे अजोले। क्या नाम है? आंद्रे अजोले। नेक्स्ट है, हाल ही में किसके द्वारा पानी में भारी धातु आयनों का पता लगाने के लिए एक कॉम्पैक्ट और पोर्टेबल सॉलिड स्टेट सेंसर विकसित किया गया है? इस सेंसर को विकसित किया गया है किसके द्वारा? तो सी ई एन एस के द्वारा विकसित किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। पानी में जितने भी भारी धातु रहेंगे, हैवी मेटल रहेंगे, जैसे हो गया सीसा, पारा, कैडमियम, इन सभी के बारे में पानी में जो भी मौजूद रहेंगे उनको पता लगाने में ये सेंसर काम करेगा। और ये सेंसर है जो पानी में मौजूद भारी धातु जैसे हो गया सीसा, पारा, कैडमियम, इन सबों की मौजूदगी के जानकारी देने में सक्षम होगा। सी ई एन एस का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है Centre for Nano and Soft Matter Sciences. क्या होता है? Centre for Nano and Soft Matter Sciences. Next है, हाल ही में केयर रेटिंग्स का नया प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसे नियुक्त किया गया है? तो केयर रेटिंग्स का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है अजय महाजन जी को। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। और इन्होंने किनका स्थान लिया है? तो इन्होंने लिया है राजेश मोकाशी का स्थान। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करें। इस वीडियो के पीडीएफ का लिंक टेलीग्राम चैनल पर दे दिया गया है, आप इस लिंक को क्लिक करके आज के वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और आप इस पेज को फेसबुक और टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। नीचे प्लेलिस्ट का दो लिंक दिया गया है, पहले लिंक पे आप क्लिक करके Daily Current Affairs का वीडियो देख सकते हैं और दूसरे लिंक पे क्लिक करके आप Railway GK ऑनलाइनर का वीडियो देख सकते हैं। और ये मॉर्निंग में पाँच बजे आता है। Thanks for watching.